आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक ऐसी मिठाई जिसे बनाने के लिए ना तो हम मावा का यूज करेंगे, ना ही दूध, ना ही पनीर और ना ही काजू बादाम का, लेकिन फिर भी ये मिठाई बाजार की महंगी मिठाई से ज्यादा अच्छी बनकर तैयार होगी। घर में मौजूद तीन ही सामान से हम इसे बनाकर तैयार करेंगे, जो कि देखने में इतनी ज्यादा सुंदर दिखेगी और खाने में उससे ज्यादा टेस्टी होगी। तो वीडियो को पूरा देखिए, रेसिपी अच्छी लगे तो फटाफट लाइक कर दे और अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 500 ग्राम सेंगदाना, जिसे आप मूंगफली भी कहते हैं, और इस सेंगदाने को हमने अच्छी तरीके से भून लिया है। इसे भूनते समय आप एक बात का ध्यान रखें कि जो आपका सेंगदाना है वो बिल्कुल भी जलना नहीं चाहिए। तो इसे भी भूनने का एक ट्रिक है। पहले आप सेंगदाने को 3 से 4 मिनट मीडियम फ्लेम पर भून लें, फिर आप उसे कढ़ाई से निकाल कर हल्का सा ठंडा कर लें। जब वो हल्का सा ठंडा हो जाए फिर आप उसे कढ़ाई में डालकर उसे 2 से 3 मिनट और भून लें। इस तरीके से इसे भूनने से ये बिल्कुल जलेगा नहीं। और अगर आपकी मूंगफली थोड़ी भी जल गई तो जो आपकी मिठाई है वो पूरी खराब हो सकती है। तो आप यहाँ पे इस बात का जरूर ध्यान रखें। और हमने इसे भूनने के बाद इसके सारे छिलके को उतार लिया है। अब हम लेंगे एक मिक्सिंग जार और इसी में डालकर इस सेंगदाने को अच्छे से पीस लेंगे। और इस तरीके की भुनी हुई मूंगफली आपको मार्केट में भी बड़ी आसानी से मिल जाती है। तो अगर आप भुनने के झंझट में नहीं पड़ना चाहते तो आप बाहर से मूंगफली ले सकते हैं। एक साथ हम मिक्सी को लगातार चलाकर इसे नहीं पीसेंगे। अगर आप इसे लगातार पीसेंगे तो जो आपकी मूंगफली है उसमें से तेल रिलीज होने लगेगा। तो जब भी आप मूंगफली को पीसे तो मिक्सी को बंद चालू करके ही पीसे। तो मिक्सी को 2 से 3 बार बंद चालू करके हमने इसे पीस कर तैयार कर लिया है। और आप देख सकते हैं कि जो इसका मिक्सचर है बिल्कुल दरदरा पीसकर तैयार हुआ है। हमें बिल्कुल इसी तरीके का दरदरा मिक्सचर चाहिए इसे बनाने के लिए। आप चाहें तो इसे छन्नी से छान सकते हैं, लेकिन ये बहुत ही अच्छी तरीके से पीसकर तैयार हुआ है तो मैं इसे नहीं छानूंगी। इसे अब हम साइड में रख देंगे और बाकी की तैयारी कर लेते हैं। अब हम लेंगे यहाँ पे एक कढ़ाई और इस कढ़ाई में हम डालेंगे करीब 1.5 कप चीनी। जितनी हमने मूंगफली ली है उसका आधा हमने यहाँ पे लिया है चीनी। अगर आप इसे मेजरमेंट से देखेंगे तो ये करीब 250 ग्राम है। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी। यहाँ पे हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे चलाते हुए पकाएंगे। और चीनी पिघलने के बाद चाशनी भी हमारी अच्छी तरीके से गाढ़ी हो चुकी है। तो यहाँ पे मैं आपको इस तरीके से दिखा देती हूँ कि इसमें आधा तार बनना भी शुरू हो चुका है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और एक बार इसे अच्छे से चला देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे जो हमने सेंगदाने को पीस कर रखा हुआ है और इसे लगातार चलाते हुए हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई लम्स या गुठलियां ना रहे। तो इस तरीके से इसे चलाते जाएं और सारी गुठलियों को फोड़ते जाएं। मावे जैसा फ्लेवर लाने के लिए हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालना पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। मिल्क पाउडर डालने के बाद हम इसे लगातार चलाते हुए इसे मिक्स करेंगे।
अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। देसी घी भी डालना ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालें, नहीं तो आप इसे बिना देसी घी के भी बना सकते हैं। घी डालने के बाद भी हम इसे लगातार मिक्स करते रहेंगे और इसे अच्छी तरीके से पकाएंगे। देसी घी डालने से जो सेंगदाने का फ्लेवर है वो थोड़ा सा कम हो जाता है। यहाँ पे आप एक बात का ध्यान रखें कि आप इसे लगातार चलाते रहें। अगर आपने इसे हल्का सा भी छोड़ दिया तो आपका मिक्सचर जल सकता है। फ्लेवर के लिए हम इसमें डालेंगे दो से तीन बूंद इलायची एसेंस। अगर आप चाहें तो इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। बिल्कुल बाजार जैसा फ्लेवर लाने के लिए हम इसमें डालेंगे दो से तीन बूंद केवड़ा एसेंस। आप यहाँ पे इसमें रोज एसेंस या केसर एसेंस भी डाल सकते हैं। जो भी आपके पास घर में मौजूद हो आप उसका यूज कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे इस तरीके से भी बना सकते हैं। मैं इसमें डाल रही हूँ दो से तीन बूंद green food colour. Food colour भी डालना ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डालें, नहीं तो आप इसे भी स्किप कर सकते हैं। फूड कलर डालने के बाद हम इसे लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि हमारा मिक्सचर कढ़ाई को ना छोड़ने लगे। दो मिनट इस तरीके से चलाने के बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसे पकाकर सूखा नहीं करना है। जैसे ये इस तरीके का गाढ़ा हो जाए तब आप गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे अच्छी तरीके से चारों तरफ कढ़ाई में फैला दें और थोड़ी थोड़ी देर में आप इसे चलाते रहें। जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा वैसे वैसे गाढ़ा होता जाएगा और बिल्कुल जमने की कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। तो सारे मिक्सचर को हमने कढ़ाई से बाहर निकाल लिया है और आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी तरीके से हमारा मिक्सचर बनकर तैयार हुआ है। मैंने इसे हाथों से दबा दबा कर इसे हल्का सा चिकना कर लिया है। तो इस तरीके से एक छोटी सी गोली बनाकर देख लेंगे। अगर वो इस तरीके से गोल हो रही है तो समझ जाइए कि जो आपका मिक्सचर है बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसमें से थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे बिल्कुल नींबू के आकार का। आप इसका साइज अपने हिसाब से छोटा या बड़ा रख सकते हैं। हाथों के बीच में मिक्सचर को रखकर इसे हम दबा दबा कर बिल्कुल गोल कर लेंगे और इसे इस तरीके से घुमा घुमा कर इसे अच्छे से चिकना भी कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी क्रैक्स ना रहे और ये देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगे। तो यहाँ पे हमने इसे गोल करके पहला बॉल बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसे उंगलियों की मदद से इसे हल्का सा प्रेस करेंगे और इसे शेप देंगे। तो हमने इसे यहाँ पे अच्छे से दबाकर शेप दे दिया है। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे एक लौंग और इसे हल्का सा प्रेस करते हुए इसके ऊपर के हिस्से में हम इसे लगा देंगे। ये देखने में और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे तो हम इसके ऊपर लगाएंगे एक बारीक कटा हुआ पिस्ता। पिस्ता लगाने के बाद ये देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है और ये बिल्कुल वैसा लग रहा है जैसे कि हम बड़े-बड़े दुकानों में महंगी वाली apple mithai देखते हैं। तो ये लीजिए बनकर तैयार हो गया हमारा ग्रीन apple mithai. और आप इस मिठाई को किसी भी त्योहार पर भी बना सकते हैं। ये एक महीने तक बिल्कुल भी खराब नहीं होती है। जब आपका कभी मिठाई खाने का मन हो तो आप घर में मौजूद कुछ ही सामान से आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं।
अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।